Good morning everyone. Today in this video I am going to make you understand question word where के साथ बहुत सारे प्रीपोजिशंस का यूज, जैसे where about, where in, where on, where at and where to. इन सब का मतलब क्या होता है और यूजेज क्या होते हैं। तो पहला है हमारा where about. Where about, where about का मतलब होता है हिंदी में जिसके आस पास, जिसके आसपास। अब इंग्लिश में सेंटेंसेस कैसे बनाते हैं भाई, जैसे अगर आप फोन पे बात कर रहे हैं, आपने अपने दोस्त से पूछा भाई वेयर आर यू, तो ही आंसर्ड that कि I am at Munshi Puliya चौराहा। आप पूछना अरे भाई मुंशी पुलिया चौराहा पे कहाँ, तो बताता है भाई साहब I am at the same place where about there is a temple और where about there is a church. I am at the same place where about there is a police चौकी। नेक्स्ट है Where+in. Where+in का मतलब होता है जहां में या फिर जहां पे, हिंदी में। इंग्लिश में इसके सेंटेंसेस कैसे बनाते हैं भाई, she knows the place where in I keep my phone. वो वह जगह जानती है जहां पर मैं अपना फोन रखता हूं। She knows the place where in I keep my money. वो वो जगह जानती है जहां मैं अपना पैसे रखता हूं। या फिर कहीं ऐसे भी देखा होगा, कहीं पे लिखा होगा read the documents where in, जहां में या फिर जहां पे, read the documents where in all the necessary details are given. उस डॉक्यूमेंट्स को पढ़िए जहां पर जरूरी डिटेल्स दिए गए हैं। क्लियर हो रहा है। Where on, Where on का मतलब होता है जहां पर। जैसे सेंटेंसेस कैसे होंगे, मेरा फोन वहां पे रख दो जहां पर मेरा लैपटॉप रखा हुआ है। Put my phone there where on my laptop is kept. Clear guys. Next है where and at. Where at का मतलब होता है जिस स्थान पर। हिंदी में बोलते हैं मैं उस, उस जगह जाना चाहता था जहां पर मैं क्रिकेट खेला करता था बचपन में। I wanted to go there where at I use to play cricket होता है। नेक्स्ट है वेयर टू। वेयर टू का मतलब होता है जहां तक। मैं उसका पीछा किया जहां तक कर सकता था। I chased him where to I could. आपको लिखना चाहिए, you should write where to you can, जहां तक आप लिख सकते हैं। आपको इंग्लिश बोलना चाहिए जहां तक आप बोल सकते हैं। You should speak English where to you can. Next है Where+for. Where+for का मतलब होता है भाई साहब इसीलिए या फिर इसी कारण से। <clears throat> समटाइम्स वी से कि क्यों नहीं क्लास आए थे, why did you come to the class, तो आपने कहा भाई साहब I was sick wherefore I did not attend the class. मैं बीमार था इसीलिए मैंने क्लास अटेंड नहीं किया था।